सभी फ्रेंड्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि अब गीता जयंती आ रही है, तो इस वीडियो के जरिए हम जानेंगे गीता जयंती की कथा और उसका महत्व व उसकी पूजन विधि। तो बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय, विष्णु भगवान की जय। जैसा कि आप जानते हैं कि गीता जयंती एक प्रमुख पर्व है। हिंदू पौराणिक ग्रंथों में गीता का स्थान सर्वोपरि रहा है। गीता ग्रंथ का प्रादुर्भाव मार्गशीर्ष मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी को कुरुक्षेत्र में हुआ था। महाभारत में श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को ज्ञान का मार्ग दिखाते हुए गीता का आगमन होता है। इस ग्रंथ में छोटे-छोटे 18 अध्यायों में संचित ज्ञान मनुष्य मात्र के लिए बहुमूल्य रहा है। अर्जुन को गीता का ज्ञान देकर कर्म का महत्व स्थापित किया गया। इस प्रकार अनेक कार्यों को करते हुए एक महान युग प्रवर्तक के रूप में सभी का मार्गदर्शन किया। मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी को गीता जयंती के साथ साथ मोक्षदा एकादशी भी आती है। मोक्षदा एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति को एकादशी के नाम के अनुसार मोक्ष प्राप्ति के योग बनते हैं। इसी दिन गीता जयंती होने से श्रीमद् भागवत गीता की सुगंधित फूलों द्वारा पूजा कर गीता का पाठ करना चाहिए। विधि पूर्वक गीता व भगवान विष्णु की पूजा करने व यथाशक्ति दान आदि करने से पापों से मुक्ति मिलती है तथा शुभ फलों की प्राप्ति होती है। गीता जयंती के दिन श्री विष्णु जी का पूजन करने से उपवासक को आत्मिक शांति व ज्ञान की प्राप्ति होती है, वे मोक्ष मार्ग प्रशस्त होता है। गीता जयंती की कथा। कर्म की अवधारणा को अभिव्यक्त करती गीता चिरकाल से आज भी उतनी ही प्रासंगिक है जितना तब रही। विचारों को तर्क दृष्टि के द्वारा बहुत ही सरल एवं प्रभावशाली रूप से प्रस्तुत किया गया है। संसार के गूढ़ ज्ञान तथा आत्मा के महत्व एवं विस्तृत एवं विशुद्ध वर्णन प्राप्त होता है। गीता में अर्जुन के मन में उठने वाले विभिन्न सवालों के रहस्यों को सुलझाते हुए श्री कृष्ण ने उन्हें सही एवं गलत मार्ग का निर्देश प्रदान किया।
संसार में मनुष्य कर्मों के बंधन से जुड़ा है और इस आधार पर उसे इन कर्मों के दो पथों में से किसी एक का चयन करना होता है। इसके साथ ही परमात्मा तत्व का विशद वर्णन करते हुए अर्जुन की शंकाओं का समाधान करते हैं, वे गीता का आधार बनते हैं। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय। गीता जयंती का महत्व। गीता आत्मा एवं परमात्मा के स्वरूप को व्यक्त करती है। कृष्ण के उपदेशों को प्राप्त कर अर्जुन उस परम ज्ञान की प्राप्ति करते हैं जो उनकी समस्त शंकाओं को दूर कर उन्हें कर्म की ओर प्रवृत्त करने में सहायक होती है। गीता के विचारों से मनुष्य को उचित बोध की प्राप्ति होती है। यह आत्मा तत्व का निर्धारण करता है, उसकी प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। आज के समय में इस ज्ञान की प्राप्ति से अनेक विकारों से मुक्त हुआ जा सकता है। आज जब मनुष्य भोग विलास, भौतिक सुखों, काम वासना में जकड़ा हुआ है और एक दूसरे का अनिष्ट करने में लगा हुआ है, तो इस ज्ञान का प्रादुर्भाव उसे समस्त अंधकारों से मुक्त कर सदमार्ग की ओर ले जाता है। क्योंकि जब तक मानव इंद्रियों की दासता में है, भौतिक आकर्षण से घिरा हुआ है तथा भय, राग, द्वेष एवं क्रोध से मुक्त नहीं है, जब तक उसे शांति व मुक्ति का मार्ग प्राप्त नहीं हो सकता। जिस दिन श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था, उस दिन मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी थी, इसलिए इस दिन को गीता जयंती के रूप में मनाया जाने लगा। इस दिन कुरुक्षेत्र में महाभारत का युद्ध लड़ा गया था और तब लाखों लोग मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। आर्यभट्ट के अनुसार महाभारत युद्ध तीन हजार एक सौ सैंतीस ईस्वी पूर्व में हुआ, इसलिए इस दिन उपवास करने से मन पवित्र तथा शरीर स्वस्थ होता है, पापों से छुटकारा मिलता है तथा जीवन में सुख शांति आती है एवं मोक्ष मिलता है। श्रीमद् भागवत गीता दुनिया का इकलौता ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयंती मनाई जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि गीता का जन्म स्वयं भगवान श्री कृष्ण के मुख से हुआ है। गीता में वर्णित एक एक श्लोक भगवान श्री कृष्ण के मुख से निकली है, इसलिए गीता जयंती मनाई जाती है। गीता जयंती के दिन सुबह उठकर स्नान करें और पीले वस्त्र धारण करें। इसके बाद मंदिर की सफाई करें, भगवान सूर्यदेव को जल का अर्घ्य दें। इस अवसर पर श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करना फलदायी माना जाता है।
अब अक्षत और फूल से ग्रंथ की पूजा करें और पाठ का प्रारंभ करें। साथ ही भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें। इस दिन लोगों को गीता ग्रंथ का दान भी करना चाहिए। इसके अलावा श्रद्धा अनुसार फल, मिठाई, धन, गर्म कपड़े आदि का दान करना चाहिए। मान्यता है कि इस काम को करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं। तो बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन अवश्य दबा दीजिए ताकि न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलता रहे। तो बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय, विष्णु भगवान की जय।